Hi everyone, so today we are starting chapter 9 of English literature. The chapter name is Meeting the Little Prince. देखो ये चैप्टर थोड़ा सा तुमको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा समझने में, क्योंकि ये एक बहुत ही लंबा सा नोवेल का एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है, एक्स एक्सट्रैक्ट है। तो इसको मतलब कि ऐसा तुम इसमें से कुछ उतना हासिल नहीं कर पाओगे जितना तुमको ऐसा कोई भी स्टोरी से लगता है। ये ऊपर से तुमको मतलब कि हल्का सा व्यू मिलेगा इस कहानी में। इसका जो नॉवेल है तुम ओरिजिनल वाला जब पढ़ोगे, ठीक है, तब तुमको एक आइडिया होगा कि ये कैसा स्टोरी है। तो अभी हम तुमको इस चीज़ बोल कर डरा नहीं रहे, पर एक्चुअली में तुमको यही तुमको फीलिंग आएगा, ठीक है, कि कहानी का सार क्या है। तो चलो let's start. इनके बारे में पढ़ते हैं जो ऑथर हैं, जो लिखे हैं इस कहानी को। तो इनका नाम है Antoine de Saint-Exupery, ठीक है, बहुत लंबा चौड़ा नाम है। Was a French writer and an aviator, France के थे ये। He was born in Lyon France in 1900। और लियोन एक शहर है, सिटी है फ्रांस में, 1900 में, 1900 में इनका जन्म हुआ था। He served as a pilot during the World War two. देखो ये पायलट थे, प्लेन उड़ाते थे वर्ल्ड वार टू के समय। वर्ल्ड वार टू हम जानते हैं कि वर्ल्ड वॉर वन हुआ, फिर वर्ल्ड वार टू हुआ। वर्ल्ड वार टू लगभग उन्नीस सौ उनचास से 1945 तक चला था, 1939 टू 1945 तक चला था। तो जंग हो रही थी, ठीक है, युद्ध हो रहा था पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, अमेरिका, यूएसएसआर के, फ्रांस, ये सब मिल के लड़ रहे थे एक दूसरे से। Around which time he also began to write. और इसी वक्त में वो लोग वो क्या किए, जो ये एंटोनियो दे सेंट है वो लिखने लगे, कहानियाँ लिखने लगे, ठीक है। He recorded his adventures as a pilot in works like Wind, Sand and Stars, Night Flight and The Little Prince. और ये जो अपना कहानी है ना, अपने जो वर्क है एज अ पायलट, वो पायलट थे, तो उसी बेसिस पे कुछ ना कुछ कहानियाँ ये लिखते थे। कुछ उनका नाम है Wind, Sand and Stars, Night Flight and The Little Prince. Okay, he won several of France highest literary awards and also US National Book Award. और इन्हें सम्मानित किया गया है बहुत सारे अवार्ड से, लिटरेरी अवार्ड से, है ना। यूएस नेशनल बुक अवार्ड भी इनको मिल चुका है। On July 1944 his plane disappeared over the Mediterranean Sea. The true cause of his death still remains. देखो क्या हुआ था 1944 में, इन ये आ, अपना जहाज में उड़ के कहीं जा रहे होंगे, तो क्या हुआ अचानक से क्या हुआ कि ये गुम हो गए, मेडिटेरेनियन सी में गुम हो गए, ठीक है। और ये हो सकता है मर गए होंगे, और मतलब इनका कुछ बॉडी का पता नहीं चला, इनका मतलब कि डेथ कैसे हुआ, ये सब एक मिस्ट्री है, ठीक है, पता नहीं चला कैसे क्या हुआ।
The Little Prince is a novella. ये जो है लिटिल प्रिंस जो स्टोरी है ये एक नोवेला है। देखो एक होता है नोवेल, ठीक है, एक लॉन्ग स्टोरी होता है, ठीक है। बेसिकली ये एक मतलब कल्पना बेसिस होता है, मतलब काल्पनिक होता है, ये ट्रू नहीं होता है, अक्सर ये ट्रू नहीं होता है, ठीक है। ये जो कहानी लिखते हैं लोग, जो राइटर्स, ये ट्रू नहीं होता है, लंबा चौड़ा ये स्टोरी होता है और बहुत सारा मतलब कॉम्प्लिकेटेड थोड़ा सा लाइंस रहेगा इसमें। और एक होता है शॉर्ट स्टोरी। शॉर्ट स्टोरी मतलब एक दो पेज में ही पूरा स्टोरी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और ये नोवेला क्या होता है, तब नोवेला इन दोनों के बीच में आता है, शॉर्ट स्टोरी के बीच में आ जाता है और एक नोवेल के बीच में आ जाता है नोवेला, ठीक है। नोवेला लास्ट में ए लगेगा इसमें। Novella is a work of fictional prose that is shorter than a novel and longer than a story. Fictional और नॉन फिक्शनल का बारे में हम बता चुके हैं। फिक्शनल मतलब काल्पनिक है ना, कोई कार्टून्स वगैरह है, मतलब अपने से मनगढ़ंत कहानी बता बना दी है, उसको फिक्शनल बोलेंगे। और एक नॉन फिक्शनल जो ओरिजिनल, जैसे कि ऑटोबायोग्राफी, एम एस धोनी का जैसे फिल्म बन चुका है, ठीक है, सचिन तेंदुलकर का फिल्म फिल्म बन चुका है, ठीक है, ए पी जे अब्दुल कलाम अपने अपना बारे में लिखे हैं द विंग्स ऑफ फायर, तो इस तरह से उसको नॉन फिक्शनल बोलेंगे। This well structured narrative led to the development of short story and the novel throughout the Europe. और इनका जो कहानी लेखन था ना लिटिल प्रिंस और इस तरह का बहुत सारा था, तो इनसे मतलब कि प्रेरित होकर बहुत सारे जो राइटर्स हैं इस तरह शॉर्ट स्टोरीज लिखने लगे, ठीक है। Novellas generally have fewer characters and sub plots than novels. मतलब छोटा सा स्टोरी है, शॉर्ट, मतलब एक लॉन्ग शॉर्ट स्टोरी है, एक लॉन्ग शॉर्ट स्टोरी माना जा सकता है, ठीक है। और क्या है, बस ये तुम देख लेना, मतलब ये सब काम है और सारे राइटर्स का। कहानी पे आते हैं। I lived my life alone without anyone that I could really talk to. कौन बोल रहे हैं ये? एंटोनी, वही जो पायलट है ना एंटोनी, वही बोल रहे हैं कि मैंने अपना ज़िंदगी जो है अकेला गुजारा है, है ना, without anyone that I could talk to, है ना, बिना किसी से बात किए जिससे हम बात कर सके, मतलब बेसिकली अकेला ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, गुजारा है। Until I had an accident with my plane in the desert of Sahara. जब तक कि मैं एक एक्सीडेंट से नहीं गुजरा, एक मेरा एक्सीडेंट नहीं हो गया कहाँ पे, सहारा डेजर्ट में। देखो सहारा डेजर्ट जो है ना लार्जेस्ट हॉट डेजर्ट है। दो तरह का डेजर्ट होता है, एक हॉट होता है, एक कोल्ड होता है। अब ये कोल्ड और हॉट क्या होता है? हॉट मतलब ये जो बालू वाला होता है ना, सैंड वाला, है ना, जिसको हम लोग एक्चुअली में कुछ डेजर्ट आता है तो हम लोग यही सोचते हैं ना बालू वाला जो है डेजर्ट है, पर एक होता है कोल्ड, बर्फ़ से पूरा ज़मीन अगर ढका हुआ है, वहाँ पे खेती बाड़ी कुछ नहीं होता है, तो उसको भी हम डेजर्ट बोलेंगे, मगर उसको क्या बोलेंगे, कोल्ड डेजर्ट, पूरा बर्फ़ से ढका हुआ है, जैसे एंटार्क्टिका में है, आर्टिक में है, तो ये सब क्या है, कोल्ड डेजर्ट है। तो हॉट डेजर्ट में सबसे लार्जेस्ट क्या है, तो यही सहारा डेजर्ट है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में तुमको मिलेगा बहुत सारा जो इसमें कंट्री ऐसी में आ जाता है, ठीक है, सहारा डेजर्ट के अंदर आता है, मतलब सहारा डेजर्ट का पार्ट है वो सब।
तो छः साल पहले इनका एक्सीडेंट हुआ है, ये अकेले लाइफ जी रहे थे, है ना, और अचानक से इनका एक्सीडेंट हो जाता है सहारा डेजर्ट में और क्रैश हो जाता है। And as I had with me neither a mechanic nor any passenger, और ये अकेले थे तो ऑब्वियसली इनके साथ कोई नहीं होगा, ना ही इनके पास मैकेनिक था, ना ही कोई पैसेंजर इनके प्लेन में बैठा हुआ था, ठीक है, अकेले थे बिल्कुल। I set myself to attempt the difficult repairs all around. देखो और क्या हुआ, जब वो प्लेन क्रैश किया बालू में, बच तो गए ये, बच गए, ठीक है, मगर आ, कोई तो था नहीं, तो अकेले रिपेयर करने का कोशिश कर रहे थे। It was a question of life और डेथ फॉर मी। और देखो वो जो डेजर्ट हम बता रहे हैं ना, वो बहुत खतरनाक डेजर्ट है, मतलब कि ना ही तुमको कुछ खाने पीने का मिलेगा, ना ही पानी मिलेगा। तो ही तो क्या हुआ, ये बीच में कहीं फंस गए होंगे और इनको कोई इंसान वगैरह कोई नहीं दिख रहा है, ठीक है, कोई हैबिटेट नहीं दिख रहा है आसपास, कोई पर्सन्स नहीं दिख रहा है, तो इनके लिए एक डेथ है ना, लाइफ और डेथ का सवाल हो गया कि जीना है तो मरना है, ठीक है, या फिर हम प्लेन बना के प्लेन बना लें और अपना ज़िंदगी बचा लें या फिर यहीं मर जाएं। इनका ये ऑप्शन आ गया था। I had scarcely enough drinking water to last a week, और इनके पास सिर्फ एक हफ्ता के लिए ही पानी था, मुश्किल से सिर्फ एक हफ्ता तक का लिए पानी था, ठीक है, हो सकता है बोतल उतल में रखे होंगे, ठीक है, मतलब ये एक्चुअली में एक हफ्ता तक ही जी पाते हैं, ऐसा इनको अनुमान लग रहा था। The first night then I went to sleep on the sand a thousand miles from any human habitation. एक पहला ऐसा रात था इसका ज़िंदगी में पूरा जो उनको सोना पड़ा था बालू में और हज़ारों मील दूर जो इंसान की बस्ती है उनसे हज़ारों मील दूर ऐसे जगह में ये जा पहुँचे और यहाँ उनको सोना पड़ा। वो उनका ऐसा क्या था, पहला नाइट था, है ना, ऐसा पहला इनका एक्सपीरियंस था। I was more isolated than a shipwrecked sailor on a raft in the middle of the ocean. देखो कहने का मतलब क्या है कि वो इतने आइसोलेटेड, आइसोलेटेड का मतलब होता है जब तुम किसी से मिलते जुलते नहीं हो, बहुत अलग हो जाते हो, मतलब कि अकेला हो जाते हो, तो ये भी अकेला हो गया था, है ना, कोई इंसान का बस्ती, इंसान नहीं दिख रहा था आसपास, तो ये क्या था, आइसोलेटेड था। किस तरह से कि एक शिप, अगर शिप है, कोई शिप है, अगर बीच समुंदर में कहीं टकरा के गिर गया तो जो बोट में जो सेलर था, जो इसको चला रहा था नाव, ये किसी टुकड़ा में अगर पैर रख के या फिर बच गया है तो पूरे समुंदर में क्या होगा, ये अकेला बच जाएगा, है ना, अकेला पड़ जाएगा। तो इसी इसी तरह का सिचुएशन इसके साथ भी आ गया है। Thus you can imagine my amazement. Thus you can imagine my amazement at sunrise when I was awakened by an old little voice. और जब इसको लगने लगा कि हम बहुत, मैं बहुत अकेला हूँ, यहाँ पर मेरा मौत हो सकता है, तब उसका तुम मतलब कि अमेजमेंट तुम देखो, मतलब क्या उसका सरप्राइज वाला फीलिंग आया जब उस जो सुबह उठा है ना, उसको उठाया गया। कौन, एक छोटे से बच्चे की आवाज़ ने उसको उठाया, मतलब कि जब वो उठा तो एक देखा कि वो सामने एक बच्चा है, तो बहुत सरप्राइज हुआ। क्या हुआ? बहुत ज़्यादा सरप्राइज हुआ। अमेजमेंट का एक्चुअली में मतलब होता है फीलिंग ऑफ ग्रेट सरप्राइज, ठीक है। फिर क्या होता है, वो जो बच्चा है वो मतलब कि इस तरह से ड्रेस किया हुआ है, इस तरह से ड्रेस किया हुआ है कि लग नहीं रहा है कि वो कहीं भुलाया हुआ बच्चा है, ठीक है। जैसे कि ये भुला गया है, मतलब कि ये कहीं क्रैश कर गया बालू में और ये बहुत ही डरा हुआ लग रहा है, पर वो जब बच्चा को देखता है, ठीक है, तो मतलब उसको ऐसा नहीं लग रहा है कि वो बच्चा जो है आ, कहीं खोया हुआ है। तो देखो यहाँ यहाँ तुम देख रहे होगे, यही यही उसका ड्रेसिंग था, यही उस बच्चे का ड्रेसिंग था, एक प्रिंस की तरह, प्रिंस है ये, ठीक है। तो इसी तरह से उसका ड्रेसिंग था, तो देखा कि तो थोड़ा ताजुब लगा, है ना। If you please draw me, तो जो बच्चा है वो बोला, क्या बोला, if you please draw me a ship, ठीक है। वो बच्चा बोलता है कि क्या आप मेरे लिए एक शिप ड्रॉ कर सकते हैं, भेड़, है ना, भेड़ ड्रॉ कर सकते हैं। तो अब देखो तुम, एक पर्सन है जो सहारा डेजर्ट में उसका प्लान क्रैश कर गया, प्लेन क्रैश कर गया है, बच गया है, और उसके पास एक हफ्ता के लिए ही पानी बचा हुआ मुश्किल से, खाने पीने का कोई इंतज़ाम नहीं है, अगल बगल कोई इंसान नहीं है, वो हो सकता है मर जाएगा, ऐसा उसको फीलिंग आ रहा है। और एक बच्चा आता है सुबह से, वो उसको उठाता है और बोलता है मेरे लिए एक शिप ड्रॉ कर दो, भेड़ ड्रॉ कर दो, ठीक है। तो अचानक से उसको अजीब अजीब लगेगा, तो पूछता है what, draw me a ship. फिर से बोलता है वो बच्चा एक शिप मुझे ड्रॉ करके दो। I jump to my feet completely thunderstruck, है ना। क्या होता है, ये कम्प्लीटली सरप्राइज होके ये खड़ा होता है। And I saw a most extraordinary small person, और वो क्या देखता है, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी छोटा आदमी देखता है, वही छोटा बच्चा देखता है। Who stood there examining me with great seriousness, और वो बच्चा क्या कर रहा है, उसको एग्जामिन कर रहा है, क्या है कैसा है, ठीक है। मतलब हम क्या उसको एग्जामिन करेंगे, वही हमको एग्जामिन कर रहा है कि कौन है हम। विथ ग्रेट सीरियसनेस, और उसका जो वॉइस है, उसका जो बात है, बहुत ही सीरियस मोड में है वो, मतलब मजाक में नहीं कर रहा है, ठीक है, वो सीरियस है कि उस, उसको एक शिप बना के दिखलाओ, ठीक है, ड्राइंग बना के दिखलाओ, वो अपने बात पे कायम है। Nothing about him gave any suggestions of a child lost in the middle of the desert. और उस जो जो पर्सन है एंटोनी, इसको कोई हिसाब से नहीं लग रहा कि ये बच्चा कहीं गुम होके आया है मेरे पास में, ठीक है, तो ऐसा उसको फीलिंग आया। When at last I was able to speak, I said to him, but what are you doing here? और जब इसको जब मौका मिला बोलने के लिए, तो अब ये पूछा कि तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे, बच्चे से पूछा तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे। And in answer he repeated very slowly, if you please draw me a ship. फिर एंटोनी जब पूछता है ये सवाल कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तो वापस से वो बच्चा पूछता है क्या आप मेरे लिए एक शिप ड्रॉ कर सकते हैं, क्या तुम मेरे लिए शिप ड्रॉ कर दो, ठीक है। When a mystery is too overpowering one dare not disobey. और ये उसको एक मिस्ट्री के तरह लगने लगा कि ये मैसेज लगातार एक ही चीज़ सवाल पूछ रहा है, ठीक है, एक ही चीज़ करने को बोल रहा है, तो हम अब हिम्मत नहीं कर सकते कि हम इसको डिसोबे करें, मतलब इसको हम नहीं माने, ठीक है। बहुत ही सीरियस वॉइस में पूछ रहा था, तो वो क्या किया कि जो बच्चा बोल रहा था वो करने लगा। क्या करने लगा? तो I took out my pocket, I took out of my pocket a sheet of paper and a fountain pen. अपने पॉकेट से एक पेन कलम निकालता, फाउंटेन पेन, और एक पेपर निकालता और ड्राइंग बनाने स्टार्ट करता है, ठीक है। किसका? तो शिप का, भेड़ का ड्राइंग बनाने स्टार्ट करता है, ठीक है। No this sheep is already very sickly, make me another. और क्या होता है जब वो ड्राइंग दिखलाता है बच्चा को, है ना, तब वो बच्चा बोलता है क्या कि ये जो ड्राइंग है, ये जो भेड़ आप बनाए हो, शिप बनाए हो, ये जो है बहुत ही वीक नज़र आ रहा है, बहुत ही बीमार नज़र आ रहा है, बहुत ही बीमार नज़र आ रहा है, आप फिर से मेरे लिए बनाओ, है ना। तो make me another. So I made another drawing. फिर से ये क्या करता है, एक ड्राइंग फिर से भेड़ का बनाता है। तो अब क्या करता है, सिंग सिंग बना देता है, भेड़ में एक सिंग डाल देता है, दो सिंग डाल देता है ना। My friend smile gently. अब फ्रेंड किसको बोल रहा है, तो उस बच्चे को बोल रहा है, अपना फ्रेंड बना लिया है, ठीक है, मतलब कि एज अ वर्ड बोल रहा है my friend. You see yourself, he said that that this is not a sheep. अब फिर जब दोबारा जब ड्राइंग बना के दिखलाया, दोबारा जब ड्राइंग ये वाला ड्राइंग बना के दिखलाया, पहला ड्राइंग तो ये था, पर दूसरा ड्राइंग बना के दिखलाया तो उसमें सिंग था, ठीक है। और सिंग किसका होता है, तो मेल शिप का होता है ना, मेल शिप का, जिसको रैम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, आर ए एम, राम, ठीक है। तो it has horns, मगर उसको क्या चाहिए था, शिप चाहिए था, उसको शिप बना हुआ चाहिए था। So then I did my drawing over once more. फिर से क्या किया, वो तीसरा बार ड्राइंग बनाना स्टार्ट किया, ठीक है। But this time my patience was exhausted. और तीसरी बार जब वो बना रहा था तो उसका जो सब्र था, एंटोनी का जो सब्र था वो बहुत ज़्यादा मतलब कि चोट चोटी पे आ गया था, मतलब उसको ऐसा लग रहा था कि मेरे साथ मजाक हो रहा है ना क्या। So I made a drawing of a box. तब क्या किया, वो एक बॉक्स का ड्राइंग बना दिया। क्या किया, एक बॉक्स का ड्राइंग बना दिया, ठीक है। और बॉक्स का ड्राइंग बना के दिखला दिया, ठीक है। The sheep you asked for is inside the box. अब क्या किया, बच्चा को बोला कि ये तुम्हारा ड्राइंग है, इसी का अंदर तुम्हारा शिप है, इसी का अंदर तुम्हारा शिप है, समझे ना, इसी का अंदर तुम्हारा शिप है। सिर्फ एक बॉक्स बना के दिखला दिया। तब क्या किया, बच्चा थोड़ा सा खुश हुआ, थोड़ा सा खुश हुआ। I was very surprised To see a light break over over the face of my young जज। और जैसे ही वो ये बॉक्स बना के दिखलाया कि इसी के अंदर तुम्हारा शिप है, तब उसके चेहरे में जो स्माइल था, इस चेहरे में थोड़ा सा स्माइल था, सरप्राइज था, तो उससे वो सरप्राइज हुआ कि चलो खैर ये अब अपना सेटिस्फाई हुआ कि मेरा ड्राइंग अब इसको पसंद आ रहा है, ठीक है। एक्चुअली में थोड़ा सा लंबा स्टोरी है, यहाँ पे हम नहीं बताना चाहेंगे क्योंकि तुम और कंफ्यूज हो जाओगे, तो यहीं पे हम बेसिकली इस स्टोरी का सार ऐसा ही है, तुमको समझ में नहीं आएगा कि बॉक्स क्यों बनाया, ठीक है। This is exactly the way I wanted it. और इस ऐसा ही ये चाहता था, ऐसा ही ये प्रिंस जो है, ये लड़का चाहता था कि जो भेड़ है वो बॉक्स में बंद हो जाए, वो बॉक्स में बंद हो जाए, और ये वो चाहता था, ये वो ये चाहता था। तो जो एंटोनी है वो तो बॉक्स बना के दिखला दिया और क्या बोला कि बॉक्स में ही शिप है, बॉक्स में ही शिप है, ठीक है। तो he bent his head over the drawing and that is how I made acquaintance of the little prince. और फिर क्या हुआ, उन दोनों के बीच थोड़ा सा फैमिलियर हो गया, फैमिलियर हो गए दोनों, दोनों मतलब कि थोड़ा सा फैमिलियर हो गए। इसका मतलब है एक्वेंटेंस का मतलब है थोड़ा सा आस, मतलब कि क्या बोलते हैं उसको, घुल मिल जाना, एक दूसरे से घुल मिल जाना, ठीक है। It took me a long time to learn where he came from. और ये जो एंटोनी है उसको ताजुब, मतलब वो सोच रहा है कि ये जो है लड़का ये कहाँ से आया है, ये कहाँ से आया है। The little prince who asked me so many questions never seem to hear the ones I asked him. और ये अपने आप से सवाल कर रहा है कि ये बच्चा कहाँ से आया है, और ये जो है इतना सारा सवाल हमसे पूछा है कि भेड़ बना दो, ये राम तुम बना दिए हो, है ना, तो इतना सारा सवाल पूछा मगर मेरा सवाल का जवाब नहीं दिया। और उसका सवाल का जवाब क्या था कि तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे, एक ही सवाल पूछा था ना शुरू में, तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर, उसका जवाब नहीं दिया ये लड़का। It was from words dropped by chance that little by little everything was revealed to me. और धीरे धीरे जब ये लोग बात उत करने लगे होंगे तब इनको समझ में आया कि ये बच्चा है, इसमें नहीं लिखा हुआ है पर ये अलग प्लानट से आता है, ये अलग प्लानट से आता है, ठीक है। एस्ट्रॉयड कुछ नाम थ्री वन फाइव या कुछ नाम रहता है, तो इसको मालूम नहीं होता कि अर्थ किस तरह से है, अर्थ का, अर्थ में क्या क्या हो रहा है, ठीक है। ये दूसरे प्लानट का होता है, तो इसमें नहीं है, पर पूरा जब नॉवेल पढ़ोगे तो यही इसमें तुमको मिलेगा, ठीक है। तो क्या होता है जब ये बात करता है तब समझ में आ जाता है कि जो पायलट है इसको समझ में आता है क्या एक्चुअली में हो रहा है। The first time he saw My airplane for instance he asked me what is the object. देखो ये अलग प्लानट से आया हुआ था, बता दे रहे हैं अभी इसमें कहीं लिखा हुआ नहीं, पहली बार बता दे रहे हैं, ठीक है। तो ये जब प्लेन को देखा था, ये जो प्लेन को देखा था जो क्रैश हुआ हुआ है, जो क्रैश हुआ हुआ है नीचे ज़मीन में पड़ा हुआ है, है ना। तो जब ये प्लेन को देखा तो ये पूछा कि ये क्या है, ये चीज़ क्या है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, है ना। ये कभी देखा नहीं होगा उस प्लानट में जहाँ रहता है। तो ये पूछता है पायलट से, तब पायलट क्या जवाब देता है एंटोनी कि this is not an object, it flies, it is an aeroplane. ये कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, ये कोई चीज़ नहीं है, ये कोई वस्तु नहीं, ये एक, ये एक एरोप्लेन है जो उड़ता है, जो उड़ता है, और ये मेरा एरोप्लेन है, इट इज़ माई एरोप्लेन ना। He cried out then, what you drop down from the sky. तो तुमने क्यों, है ना, क्यों इस, आ, आसमान से गिरा दिया इसको, है ना, you drop down from the sky. तो ये मतलब मजाक के तौर पे ये लेता है। Yes I answered modestly, oh that is funny. तो ये बोलता है हाँ मैंने इसे, अ, ज़मीन पे गिरा दिया हूँ, मतलब मेरा प्लेन क्रैश हो गया है। एक्चुअली मैं इसको समझाना चाह रहा है कि मेरा प्लेन क्रैश हो गया है, पर ये इसको मालूम नहीं है क्या होता है, प्लेन किस तरह से उड़ता है ना, पहली बार देख रहा है। And the little prince broke into a lovely peal of laughter. और ये सुनने के बाद ये मुस्कुराने लगता है, हंसने लगता है। Which irritated me very much. और इसको देख के जो पायलट है उसको गुस्सा आता है, ये हंस क्यों रहा है, इतना सीरियस प्रॉब्लम है, हम बता रहे हैं और ये हंस रहा है। I like my misfortunes to be taken seriously. और ये चाह रहा था कि मेरा जो मिसफॉर्चून हुआ है, मेरे साथ अचानक जो एक हादसा हुआ है, इसको सीरियसली लिया जाए, इसको सीरियसली लिया जाए। मतलब कि अब इस, ये तो बीच, अ, रेगिस्तान में फंसा हुआ है, इसको डर लग रहा है कि हम मर भी सकते हैं, मेरे पास खाने पीने का कुछ नहीं है, ठीक है। और ये जो है, ये जो प्रिंस है, ये हंस रहा है, ये हंस रहा है इस बात पे कि मेरा प्लेन नीचे गिर गया है। तो यही बोल रहा है कि मेरा जो घटना हुआ है इसको सीरियसली लेना चाहिए। तो ये एक्सट्रैक्ट है the little prince written by Antoine de Saint Exupery. मतलब ये एक्सट्रैक्ट छोटा सा एक भाग है, है ना, ये स्टोरी का। तो इसमें तुमको समझ में उतना नहीं आएगा कि क्या चल रहा है एक्चुअली में, ये क्यों पूछ रहा है। तो बस इतना जान लो कि ये अलग प्लानट से है और ये अर्थ पे आता है इस तरह से और इससे मुलाकात होता है, ठीक है। तो दिस वाज द योर वीडियो, है ना। आई होप तुम्हें समझ में आया होगा, अगर नहीं तो इस पूरा चैप्टर को पढ़ो और फिर से ये वीडियो को देखो, ठीक है। इसमें थोड़ा सा वर्ड बहुत ज़्यादा ट्रिकी है और हार्ड भी है। Um, you are in class, है ना, 3, so it will be difficult if you not see the video again and again, okay. So watch the video twice thrice, है ना, तुम्हें आसानी से समझ में आ जाएगा। और क्वेश्चन आंसर इसका तुम करो, और नहीं तो फिर हम इसको करके अच्छे से सेंड करेंगे ग्रुप में। Till then God bless you all.